टाइटल माता पिता की सेवा, प्रेम और धन्यवाद। एक सुंदर गांव में रहने वाला एक छोटा सा बच्चा नामक राज था। राज का परिवार बहुत खुश और समृद्धि में रहता था। राज के माता पिता श्रीमती और श्री गुप्ता अपने बच्चों के प्रति प्यार और समर्पण में विश्वास करते थे। जैसे जैसे राज बड़ा होता गया, उसने समझा कि माता पिता की सेवा करना एक बड़ा और महत्वपूर्ण कार्य है। उसने अपने माता पिता को समय समय पर सहारा देना और उनकी चिंता करना शुरू किया। एक दिन राज ने देखा कि उनके पिताजी अच्छे स्वास्थ्य का संभालने के लिए सहारा की आवश्यकता है। राज ने तुरंत उनकी देखभाल के लिए कई उपाय किए। उसने उन्हें नियमित चेकअप के लिए डॉक्टर के पास ले जाया और उनकी आदतों का ध्यान रखा। जब उनके माताजी को साथी की जरूरत थी तो राज ने उनका साथ दिया। वह उनके साथ समय बिताने में मदद करता और उनकी चिंता करने का वक्त निकालता। इस सभी मेहनत और समर्पण के बाद राज के माता पिता ने उससे बहुत प्रेम और आभार किया। उन्होंने कहा, राज, तुमने हमारे साथी बनकर हमें बहुत खुशी और समर्थ बना दिया है। मोरल यह कहानी हमें यह सिखाती है कि माता पिता की सेवा करना एक बड़ा और महत्वपूर्ण कार्य है। हमें उनके साथी बनकर उनके साथ समय बिताने में और उनकी चिंता करने में यहाँ रहना चाहिए। अगर आपने यह कहानी पसंद की है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको और नई कहानियां मिलती रहें।